जनवरी की आज चार तारीख है और मैं अपने बहन भाइयों को बताऊंगी कि जिनके पास Gazania के जो प्लांट्स हैं पुराने या फिर नए उन्होंने काफ़ी पहले ग्रो किए हैं और काफ़ी बड़े हो गए हैं तो cutting से और ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं, किस तरह से बना सकते हैं। तो मेरे गार्डन में जो पुराने प्लांट्स भी जो मेरे बचे हुए हैं तो वो पुराने प्लांट्स जो होते हैं वो साल भर कुछ कुछ टाइम छोड़ के फ्लावर्स जो हैं देते रहते हैं। तो मैं आपको दिखाती हूँ। ये जैसे देख रहे हैं फूल, ये मैंने ऐसे अटकाए हैं ताकि आपको सीधे दिखें। तो ये ये खूब, ये इस तरह से छोटे से पोट में ये मेरे पिछले साल के लगे हुए हैं और इनसे आप cutting लेके खूब सारे बना सकते हैं। तो मैं अभी इनकी cutting लेके मैं आपको बताती, बट सब पे खूब सारे बर्ड्स आए हुए हैं, तो इसलिए मैं तोड़ नहीं रही हूँ। तो कुछ दिन पहले ही मैंने जो ये देखिए, ये पुराने पौधे हैं तो इसमें ही ये खूब सारे यहाँ निकल आएंगे, नए नए पौधे खूब सारे मतलब घने बन जाएंगे ये। तो ये आ रहे हैं, ये इस तरह से ये देख रहे हैं Gazania के, तो पूरा साल भर ये खिलते रहे हैं कुछ कुछ टाइम को छोड़ के। तो आप सोच रहे होंगे कि मैंने ग्रो करना भी सिखाए थे। हाँ जी, बिल्कुल ग्रो करना सिखाए थे। तो मेरे यहाँ इतनी ज़्यादा बारिशें हो गई थी और बहुत सारे जो पौधे हैं हमारे वो खूब सारे पौध मेरी जो मर गई थी। और Gazania के बीज के साथ ऐसा होता है, जहाँ तो आप इनके सीड चुनते हो तो बहुत सारे उसमें फॉल्स होते हैं, ट्रू सीड्स नहीं होते हैं। तो फिर एक एक चुन के तो मैंने इकट्ठे जैसे फूल ऐसे कर लिए थे, तो उसमें फॉल्स खूब सारे थे। तो इस पोट में मैंने खूब सारे इसमें ग्रो करना सिखाया था, तो ये पिटूनिया अपने आप ही भर भर के निकल आए हैं। तो अभी मैंने सारे पिटूनिया यहाँ से साइड से हटा दिए हैं। तो ये जो दो पौधे फिर मैंने सीड उसमें से एक फूल फिर डाल दिया था, तो ये दो पौधे मेरे निकल आए हैं ये। तो आज मैं इसको एक को ट्रांसप्लांट करूँगी एक बड़े पोट में, तो इसी की इतनी ग्रोथ हो जाएगी कि खूब सारे साइड साइड से जो है जो खूब सारे पौधे निकल आते हैं इसी के साथ ही। और इस टाइम जैसे इतने ऐसे पौधे हों तो वो थोड़ी सी केयर की जाए, जैसे गर्मियों में, गर्मी के मौसम में नेट के नीचे रखे जाएं तो वो बच भी जाते हैं। तो ये हैं Gazania के, अगर सरोज जी को पहचान नहीं है तो ये अभी देख लीजिए, ये इस तरह से हैं। तो कई सारे पौधे जो है जब छोटे छोटे होते हैं तो वो एक जैसे ही दिखते हैं। और cutting जो लेनी है Gazania की, तो अभी इनकी cutting नहीं लेनी है, अभी तो इनकी खुद ग्रोथ हो रही है। तो cutting जो लेनी है जैसे इस तरह की, ये ये जैसे ये बड आ रही है, ये हमारे बड आ रही है, और ये जैसे स्टेम है, ये ये ऐसे बन रही है। तो इस तरह की cutting लेनी है। तो आप कहीं भी मिट्टी में दबा दीजिए और कुछ दिन जैसे थोड़ी छाया में रखिए तो बहुत जल्दी जो रूट्स बनना स्टार्ट हो जाती हैं। तो मैं दिखाती हूँ।
तो जिस ये शैलो ट्रे में मैंने ये लगाए थे अपने ट्रांसप्लांट किए थे थोड़े से क्रिसेंथेमम ये शैलो ट्रे में, तो इसको मैंने छाया में रखा था। तो फिर मैंने एक cutting लेके ये Gazania की ये इसमें दबा दी थी। तो ये देखिए न्यू ग्रोथ होने लगी है, ये न्यू न्यू पत्ता आने लगा है। और पुराना इसके साथ थोड़ा ये पता नहीं बड भी लगी हुई थी, ये कुछ ऐसा था तो मैंने हटा दिया था। तो मैं अब इसको निकाल के दिखाती हूँ और फिर इसी को हम छोटे से पोट में ग्रो करेंगे। तो पहले मैं केयरफुली इसको ऐसे नीचे से निकालती हूँ, इसमें भी पिटूनिया के निकल रहे हैं, तो ऐसे करती हूँ, एक हाथ से निकालना मुश्किल होता, बस जड़ जो है टूट ना जाए तो आराम से निकालती हूँ। तो मैंने लकड़ी से थोड़ा सा मिट्टी साइड से ऊंची की है और देखते हैं ये, ये देखिए ये कुछ दिन पहले करी थी और ये इसमें रूट्स आना, ये वाइट वाइट दिख रही होंगी, तो शुरू हो गई हैं। तो मैं इसको इसी में ही लगाना ये पसंद करूँगी गमले में। तो ये देखिए ये रूट्स इस तरह की cutting लेनी है। तो मुझे लग रहा है ये लकड़ी से खींचते हुए ये कुछ रूट्स इसकी टूट गई हैं, तो ये भी चल पड़ेगी आराम से। तो बस इस तरह की cutting लेनी है, ये ऐसी cutting लेनी है। अब ये कुछ पत्ते जो इसके नीचे के सूख गए हैं और ये न्यू ग्रोथ जो है इसमें ये देखिए चलने होने लगी है, ये होने लगी है। और इसी को ही हम दबा देंगे और केयरफुली निकालना है। मैंने तो ऐसे जल्दी में निकाल दिया है, ये आराम से हो जाते हैं। ये इस तरह के ये रूट्स खूब सारे ये बन जाएंगे इसमें, ये ऐसे और बस ऐसे आराम से दबा दिया, ये दबा दिया। मैं इसमें पानी दे दूंगी और एक पौधा मैं जो मैंने खुद ग्रो किए हैं वो भी मैं एक पौधा इसमें लगा दूंगी। तो एक पौधा ये जो है ये मैं निकालूंगी, थोड़ा साइड से ऐसे करूंगी ताकि इसके रूट जो है डिस्टर्ब ना हो। तो ये देखो ये निकल आया है। तो ये सीड से जो ग्रो हुआ ये इस तरह से है ये। तो अब इसको भी मैं इधर साइड में इधर एक ही गमले में लगा दूंगी और बाकी जो एक बचा है उसको मैं अलग पोट में लगाऊंगी, कोई खाली करूंगी, अभी मेरे पास खाली नहीं है, ये खाली मैंने अभी किया था, अभी बनाया था, तो फिर मैंने सोचा Gazania लगा देती हूँ। बस हो गया ये, ऐसे दबा दी मिट्टी और पानी अच्छे से डाल देना है अब इसमें। तो ये अब पानी इनमें अच्छे से डाल के फिर छाया वाली जगह में रख देना है। तो जब लगे कि अब चलने लग पड़े रूट से, क्योंकि खींच के निकाले गए हैं दोनों पौधे, तो फिर इसको जो धीरे धीरे धूप का टाइम बढ़ाना है, फिर फुल सनलाइट में रखना है। तो ये देखा Gazania की cutting लगाना कितना आसान है। तो ये इस तरह से ये ले सकते हैं, ये ले सकते हैं, पर इस पर भी बड आएगी ये वाली, जैसे ये स्टेम दिख रही है ना इसकी, यहाँ से तोड़ के इसको हम दबा सकते हैं। ये इसको, ये जैसे ये, ये तोड़ के यहाँ से बस ऐसी लेनी है। पर इसमें बर्ड्स आ रहे हैं, पूरे सब पे फूल आ रहे हैं, तो मैं इनको अब डिस्टर्ब करना नहीं चाहती, तो मैंने बस आपको ये दिखा दिया है।
कि किस तरह से। तो चलो मैं इसको निकाल ही लेती हूँ, फिर मैं इसको भी उधर मिट्टी में ऐसे दबा दूँगी। ये ये निकाल ली मैंने, ये बस ऐसे। तो ऐसे ही मिट्टी में उसमें मैंने दबा देनी है अब ये। तो मैंने ये एक और तीसरी ये दबा दी है और देखो अब छाया में रखना है कुछ दिन। तो इस तरह से Gazania के जो खूब सारे प्लांट्स तैयार करना बहुत ही आसान है। तो ऐसे छोटे छोटे पॉट्स में भी ये लग जाते हैं। एक रखिए आप, एक पौधा रखिए तो वो ही खूब अच्छे से तैयार हो जाता है। तो इस पर मेरे पुराने वीडियोस देख सकते हैं, पूरी केयर के बारे में मैंने Gazania की बताया हुआ है कि किस तरह से इसकी केयर करनी है और कैसे नहीं। इसी के साथ नमस्ते जी, शुक्रिया।